Press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
नमस्कार दोस्तों और welcome to this video. Jallianwala Bagh घटना को आज यानी 13 अप्रैल 2019 को पूरे 100 साल हो जाएंगे। तो आइए इस वीडियो में हम जानें कि क्या था Jallianwala Bagh hatyakand और इसी वीडियो की मदद से हम उन शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करें। भारत के इतिहास में कुछ तारीख कभी नहीं भूली जा सकती। 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के पर्व पर पंजाब में अमृतसर के Jallianwala Bagh में British brigadier general Reginald Dyer द्वारा किए गए निहत्थे मासूमों के हत्याकांड से केवल ब्रिटिश शासित राज्य की ही बर्बरता का परिचय नहीं मिलता, बल्कि इससे भारत के इतिहास की धारा ही बदल कर रख दी है। आइए जानें क्या हुआ 13 अप्रैल 1919 को। भारत में 6 अप्रैल की हड़ताल की सफलता से पंजाब का प्रशासन बौखला गया। पंजाब के दो बड़े नेताओं सत्यपाल और डॉक्टर किचलू को गिरफ्तार कर डिपोर्टेड कर दिया गया, जिससे अमृतसर के लोगों का गुस्सा फूट पड़ा। जैसे ही पंजाब के ब्रिटिश प्रशासन को ये खबर मिली कि 13 अप्रैल को बैसाखी के दिन आंदोलनकारी Jallianwala Bagh में जमा हो रहे हैं, तो प्रशासन ने उन्हें सबक सिखाने की ठान ली। एक दिन पहले ही मार्शल लॉ की घोषणा हो चुकी थी। पंजाब के राजा ने अतिरिक्त सैनिक टुकड़ी बुलवा ली थी। general dyer के कमान में ये टुकड़ी 11 अप्रैल की रात को अमृतसर पहुंची और अगले दिन शहर में फ्लैग मार्च भी निकाला गया। आंदोलनकारियों के पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार बैसाखी के दिन यानी 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के Jallianwala Bagh में एक सभा रखी गई थी, जिसमें कुछ नेता भाषण देने वाले थे। हालांकि शहर में कर्फ्यू लगा हुआ था, फिर भी इसमें सैकड़ों लोग ऐसे थे जो आसपास के इलाकों से बैसाखी के मौके पर परिवार के साथ मेला देखने और शहर घूमने आए थे और सभा की खबर सुनकर वहां जा पहुंचे थे। सभा के शुरू होने तक वहां 10-15 हजार लोग जमा हो गए थे। तभी इस बाग के एकमात्र रास्ते से डायर ने अपनी सैनिक टुकड़ी के साथ वहां पोजीशन ले ली और बिना किसी चेतावनी के गोलीबारी शुरू कर दी। Jallianwala Bagh में जमा लोगों की भीड़ पर कुल 1650 राउंड गोलियां चली, जिसमें सैकड़ों अहिंसक सत्याग्रही शहीद हो गए और हजारों घायल हुए। घबराहट में कई लोग बाग में बने कुएं में कूद पड़े। कुछ ही देर में Jallianwala Bagh में बूढ़ों, महिलाओं और बच्चों सहित सैकड़ों लोगों की लाशों का ढेर लग गया था। ब्रिटिश सरकार के रिकॉर्ड के अनुसार इस घातक नरसंहार में तीन लोगों के मरने की और 1200 लोगों के घायल होने की पुष्टि की गई थी। हालांकि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने हजार लोगों के मरने के साथ ही 1500 लोगों के घायल होने की पुष्टि की थी। इस घटना ने भारत में ब्रिटिश राज की नींव हिला दी थी। परिणाम, इस हत्याकांड के पूरे विश्व में निंदा हुई, जिसके दबाव में secretary of state Edwin Montagu ने 1919 के अंत में इसकी जांच के लिए हंटर कमीशन नियुक्त किया। कमीशन के सामने ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर ने स्वीकार किया कि वह गोली चलाने का निर्णय पहले ही ले चुके थे और वह उन लोगों पर चलाने के लिए दो तोपें भी ले गए थे जो कि उन सकरे रास्ते में नहीं जा पाई थीं। हंटर कमीशन की रिपोर्ट आने पर 1920 में ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर को डिमोट कर दिया गया और कर्नल बना दिया गया और उसे भारत में पोस्ट न करने का भी निर्णय लिया गया। भारत में डायर के खिलाफ बढ़ते गुस्से के चलते उसे स्वास्थ्य कारणों के आधार पर ब्रिटेन वापस भेज दिया गया था। jallianwala bagh नरसंहार की सौवीं वर्षगांठ। यदि हम इतिहास देखें तो jallianwala bagh दुनिया के इतिहास की सबसे अमानवीय और कुख्यात कृत्यों में से एक है। jallianwala bagh के स्मारक शहीदों और बहादुर लोगों को याद करते हैं जिन्होंने न्याय के लिए लड़ाई लड़ी। jallianwala bagh उन बहादुर आत्माओं का सम्मान करने वाला एक पवित्र तीर्थ बन गया है। Institute of cost and works accountants of India यानी ICWA की पहल पर कनाडा में jallianwala bagh नरसंहार की सौवीं वर्षगांठ मनाने की तैयारी भी की जा रही है। शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए कई कार्यों की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा इस साल 26 जनवरी की गणतंत्र दिवस परेड के विषय के रूप में पंजाब झांकी ने jallianwala bagh नरसंहार को चुना था। तो ये थी jallianwala bagh hatyakand पर एक छोटी सी जानकारी। शहीदों के लिए श्रद्धांजलि वाले मैसेज आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Testbook के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया।